ये तो जग जाहिर है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी विवाहित हैं। बात चली उनकी बायोपिक की तो पूरे में छात्रों ने सवाल दागा कि आपकी हीरोईन कोन होगी। वे बोले मैंने अपने काम से ही शादी कर ली है। अपना जीवन कॉंग्रेस के लिए समर्पित कर दिया है। बहराल पी-एम मोधी फिल्म तो आज कल में ही रिलीज होने की तयारी में है। इससे पी-एम की भूमिका ख्यात अभिनेता विवेक औबरॉय कर रही है। वही राहुल की बायोपिक भी बन रही है। इसमें अभिनेता अश्विनी कुमार राहुल की भूमिका में दिखाई देंगे। इस फिल्म में पी-एम नरेंद्र मोधी की भूमिका हिमंत का पाड़िया निभा रहे हैं। कुछ समय पहले ही पूरु प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिह के जीवन पर बनी दा एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर में अनुपम खैर ने मनमोहन सिह की भूमिका निभाई थी। वेस फिल्म में पूरु पी-एम की भूमिका उनके भाई राजु खैर निभाते नजर आएंगे। इसकी स्क्रिप्ट लिखी है पत्रकार से फिल्म निर्देशक बने रुपेश पालने। इसकी कथा पूरु प्रधानमंत्री इंद्रा गांधी की हत्या से शुरू होकर आम चुनावों के पहले के माहौल तक चलती है। इसमें राहूल के बच्पन से कॉंग्रेस अध्यक्ष बनने तक के अनेग घटनाकरम पेश किया जाएंगे।